माता सीता के मंदिर निर्माण के लिए अयोध्या में घूम घूम कर लोगों को आमंत्रित कर रहे हैं कलयुग के लवकुश। जी हाँ, खबर अयोध्या से है, जहां भगवान राम का भव्य मंदिर बन गया है। राम भक्त रामलला का दर्शन उनके जन्म स्थान पर बने भव्य मंदिर में लगातार कर रहे हैं। ऐसे में अब राम के पुत्र लवकुश की भूमिका में रामनगरी में दो बच्चे इन दिनों आकर्षण का केंद्र बने हुए हैं, जो सीता माता के मंदिर के निर्माण और प्रधानमंत्री को सीता माता के मंदिर के उद्घाटन के मौके पर बुलाने के लिए सड़कों पर घूमते फिरते नजर आ रहे हैं। बाकायदा लवकुश के भेष में सीता जी के मंदिर के लिए वो आह्वान कर रहे हैं लोगों से। लवकुश के द्वारा गाए गए राम कथा का वर्णन भी करते हुए ये नजर आ रहे हैं ये बच्चे। माँ सीता के लिए अयोध्या वासियों से न्याय की मांग कर रहे हैं। बच्चों का कहना है कि भगवान रामलला का भव्य मंदिर अब बन चुका है, लेकिन हरियाणा के कैथल, जो पटियाला हाईवे पर स्थित है, वहां पर माता पिता का मंदिर बन रहा है और उस मंदिर के उद्घाटन में देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और राम भद्राचार्य और बागेश्वर धाम पीठाधीश्वर आचार्य धीरेन्द्र कृष्ण को वो बुलाना चाहते हैं और इसीलिए वो सड़कों पर उतरे हुए हैं। बच्चों के इन स्वरूप को देखकर हर कोई मंत्रमुग्ध है और सीधा खींचते हुए उनकी तरफ चल रहा है। और जब इनके पास आता है तो कलयुग में लवकुश माँ सीता के लिए न्याय मांगते हुए राम मंदिर बन जाने के बाद भव्य सीता मंदिर के उद्घाटन में देश के प्रधानमंत्री को बुलाने की मांग करते हुए ये बालक नजर आ रहे हैं। हरियाणा से अयोध्या पहुंचे कलयुग के लवकुश के पिता वीरनाथ ने बताया कि हम लोग अयोध्या वासियों को जगाने के लिए आए हैं। अयोध्या में तो अब प्रभु राम विराजमान हो गए हैं, उनका मंदिर बन गया है, लेकिन माता सीता का मंदिर अभी तक नहीं बना है। वनवास के दौरान जब माता पिता सीता जंगल में रहती थी, जंगल में जो उनकी कुटिया थी वो इस वक्त कैथल हरियाणा में स्थित है। वहाँ पर भव्य मंदिर का निर्माण हो रहा है और इसी के उपलक्ष्य में हम अयोध्या वासियों को जगाने आए हैं। सीता माता के प्राण प्रतिष्ठा में शामिल हों। इसके साथ ही हमारी मांग ये भी है कि माता सीता के मंदिर में होने वाले प्राण प्रतिष्ठा में देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, बागेश्वर धाम पीठाधीश्वर धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री और राम भद्राचार्य जैसे महापुरुष लोग शामिल हो। लव ने बताया कि अयोध्या में प्रभु राम का भव्य मंदिर बन गया है, लेकिन हमारे गांव में माता सीता का मंदिर का निर्माण अभी तक पूरा नहीं हुआ है। मंदिर का निर्माण चल रहा है। हम ये चाहते हैं कि मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा के मौके पर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे और तब मंदिर का कार्य संपूर्ण हो। हम लव के वेश में अयोध्या वासियों को राम कथा सुना रहे हैं। तो वहीं कुश का कहना है कि राम जी का मंदिर तो बन गया, सीता जी का मंदिर बन रहा है। हम अयोध्या में आकर अयोध्या वासियों को प्रभु राम और माता सीता की कथा सुना रहे हैं और हम ये मांग करते हैं कि हमारे यहाँ बन रहे मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा में हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अवश्य शामिल हों।
राम का मंदिर तो बन गया, सीता माता का मंदिर भी बन जाएगा।
मोदी जी आए।
प्रधानमंत्री मोदी जी आए।
प्रधानमंत्री मोदी जी आए
और मंदिर के कार्य को पूरा
तो आप यहाँ क्या अभी सुना रहे थे लोगों को?
और मंदिर के कार्य को पूर्ण करें।
आप अभी क्या सुना रहे थे लोगों को?
कथा।
किसकी कथा?
लव कुश।
लवकुश।
क्या नाम
अयोध्या में राम जी का मंदिर तो बन गया है, लेकिन जो हमारा गांव मुंदड़ी है उसमें मतलब सीता माता का मंदिर बन रहा है और ये हम यही चाहते हैं प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हमारे गांव में पहुंचे और मंदिर का कार्य पूर्ण करें। धन्यवाद।
थी लोगों को?
हम अयोध्या वासियों को गाथा, गाथा सुना रहे थे।
अच्छा, कैसा?
UPNews9 के लिए अयोध्या से ब्यूरो रिपोर्ट।